सीरिया में अमेरिकी सैन ने ठेकानों पर हमला सीरिया में अमेरिका और इरान के भी जन अमेरिका का बदला भड़काएगा विश्वय युद्ध की आप जिसका डर था वो हो गया इरान ने सीरिया में मौझूद अमेरिका के छेकानों पर ड्रोन से बड़ा हमला कर दिया इरान ने 24 घंटे के अंदर अपना बदला ले लिया अमेरिका ने एक रोज पहले सीरिया में मौझूद इरान के ठिकानों पर एर श्ट्राइक की थी जिसके जवाब में इरान ने बड़ा पलटवार किया है इरान ने पूर्वी सीरिया में मौझूद अमेरिका के सेन ने ठिकानों पर एक एक कर चार ड्रोन हमले किये जिसके बाद अमेरिका को भी ऐसास हो गया कि अगर वो इरान के ठिकानों पर हमला करेगा तो इरान भी चुप नहीं बैठेगा अमेरिका ने एक रोज पहले ही सीरिया में मौझूद इरान के एक हथियार डिपो को निशाना बनाया था बताया किया कि अमेरिका के हवाई हमले में इरान के हथियारों का जखीरा पूरी तरह तबाह हो गया खबर ये भी है कि अमेरिका के इस हमले में इरान के कई लड़ाके भी मारे गए और अमेरिका के इस हमले के बाद इरान ने भी बदला ले लिया पश्ची मेश्या में पहले ही हालात विस्पोटक बने हुए हैं सिर्फ एक चिंगारी पूरे इलाके में जंग की आग भड़का सकती है और अमेरिका के इरे स्ट्राइक के बाद इरान ने जिस तरह से हमला किया उससे तो एक बात पक्की हो गई है कि इरान खुल कर जंग के मैदान में उतरने को तयार है और अगर ऐसा हुआ तो 35 साल बाद अमेरिका और इरान दूसरी बार जंग लड़ेंगे इससे पहले दोनों असी के दशक में लड़े थे मगर तब जंग इरान और अमेरिका दे बीच नहीं थी को दो हाथ कर सकते हैं शूंकि अमेरिका के लड़ाकों ठिमानों ने इरान की सेना की ब्रांच IRGC यानि इसलामिक रिबोलूशन भी गाज और वहा पर रखे गए हत्यारोंसे ही इराक और सीरिया में अमेरिका की सेना पर बीदे 3 हफतों से हमले किये जा रहे हैं। लड़ा के ही रहे हैं। लड़ा के सैनिक आइसिस की आतंकियों से लड़ रहे हैं। जिन पर 17 अफ्रूबर से अब तक करीब 41 बार हमले हो चुके हैं। बताया किया कि उन हमलों में अमेरिका के 46 सैनिक कायल हुए हैं। जिन में कुछ को तो सिर्फ गंभीर चोटाई हैं। और इराक और सीरिया में इरान के समर्थन वाले लड़ाके अक्टिफ हैं। इसलिए अमेरिका इरान के इशारे पर उसके लड़ाकों के अपने अट्टों को निशाना बनाने का आरोग लगा रहा है। और जवाब में इरान के छिगानों पर अटैक कर रहा है। यहां तकि अमेरिका पूरे के पूरे पश्ची मेशिया में अपनी सेना की तेले बंदी कर चुका है। और पश्ची मेशिया में अपने सैनिकों की संध्या बढ़ाने से लेकर, अमेरिका वहां अपने जंगी जहाजों से लेकर F-15 और F-16 जैसे एक से बढ़कर एक लड़ाकों विमान के बाच चुका है। और थाड और बैट्रियर जैसे एर डिफेंस सिस्टम भी तेनात बाच चुका है। अमेरिका ने इलाके में आस्मान में गश्ट भी बढ़ा दिये। मगर लग रहा है कि अमेरिका की हमले और पश्शी मेशिया में उसकी तेले बंद है। इरान और उसके साथियों के जहन में डर नहीं भर पा रहे हैं। क्योंकि अमेरिका के हमलों के बाद सीरिया और इराक में उसके संहिकों पर हमले और पढ़ गए हैं और वहाँ लगभग रोजाना अमेरिका के अटनों पर कभी रौख है तो कभी ड्रोन बरस रही है वहीं यमन से हूथी वित्रोजों ने भी अमेरिका को निशाना बनाना शुरू कर दिया है कुछ दिन पहले ही यमन में लाल सागत के उपर अमेरिका के MQ-93 पर ड्रोन को मार गिरा है और अमेरिका को आप बिद्दक हवा नहीं लगी कि आखिर इस हथियार से उसके ड्रोन पर अपना किया रही है